सुप्रीम कोर्ट ने सिखों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली पगड़ी पर सवाल पूछा है कि क्या ये सिखों के लिए मैंडेटरी है कि नहीं। इस मामले को लेकर दिल्ली सिख गुरुद्वारा कमेटी अब इस मामले में पार्टी बनने जा रही है। मेरे साथ दिल्ली सिख गुरुद्वारा कमेटी के सेक्रेटरी मनजिंदर सिंह सिरसा जी है। सिरसा जी, एक सवाल पूछा है सुप्रीम कोर्ट ने कि क्या जो टर्बन है उसको जो जिसको सिख इस्तेमाल करते हैं, पहनते हैं, क्या वो मैंडेटरी है कि नहीं? आप लोग इसमें किस तरह से पार्टी रखने जा रहे हैं?
देखिए, एक तो हम इंटरवीनिंग पार्टी बनेंगे इस केस के अंदर, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने को आगे जो प्लेंटिफ थे उन्होंने अपना केस रखा था प्रॉपर तरीके से। उन्होंने बताया था कि दिल्ली मोटर व्हीकल एक्ट के अंदर भी इसको छूट इसलिए दी गई है क्योंकि सिख की दस्तार को मैंडेटरी माना गया। उन्होंने इंग्लैंड का, अमेरिका का, सबका हवाला भी दिया कि वहाँ पे भी इसको एग्जेम्प्ट किया गया। सिख के जो दस्तार है कोई वो उसकी एक्सेसरी नहीं है जैसे हम जैकेट पहन लें कुछ, लेकिन ये मैंडेटरी भी है और हमारे शारीरिक अंग है शरीर का। आ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एक हवाला दिया कि बिशन सिंह बेदी जो थे उस हेड को कवर करके खेलते थे, लेकिन आ, हम अब इसके अंदर इंटरवीनिंग पार्टी बनेंगे और सुप्रीम कोर्ट को ये बताएंगे और हम केंद्र सरकार से भी आग्रह करेंगे कि वो भी पार्टी, वो भी सरकार, उनका काउंसिल भी जो है सरकार की तरफ से भी ये क्लैरिटी दे कि सिखों का धारा पच्चीस के तहत जो हर आदमी को अपना धर्म को इंडिपेंडेंटली प्रैक्टिस करने का राइट है, उसमें हमारी दस्तार जो है, टर्बन जो है वो मैंडेटरी है।
क्या मामला है ये, क्या सवाल, क्यों इस तरह का सवाल किया सुप्रीम कोर्ट ने?
एक हरदीप सिंह जो हरप्रीत सिंह सॉरी गुरप्रीत सिंह जो एक साइकिलिंग फेडरेशन साइकिलिंग चैंपियन है और वो साइकिलिंग फेडरेशन की तरफ से एक चैंपियनशिप में जाना चाहते थे, उनको रोका गया कि आप दस्तार पहन कर नहीं, आपको हेलमेट पहनना पड़ेगा सिक्योरिटी एंड सेफ्टी रीजंस के लिए। और उन्होंने इसको मना किया और उनको फिर उस चैंपियनशिप में नहीं जाने दिया गया, इसलिए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में मूव किया।
अगर बात की जाए टर्बन की, इतिहास की, क्यों इतना जरूरी माना जाता है?
क्योंकि गुरु गोबिंद सिंह साहिब महाराज जी ने जब हमें ये हमें रूप दिया, जो हमें ये उसी वक्त के साथ उन्होंने हमारे लिए ये मैंडेटरी कहा करा, तो अब जो है दस्तार जो है एक सिख के शरीर का हिस्सा बन चुकी है। चाहे सारागढ़ी में लड़ाई हुई हो, चाहे फ्रांस में लड़ाई हुई हो, चाहे अमेरिकन फोर्सेस लड़ रही हो, इंडिया के भारत का हर सैनिक लड़ते हुए उसको ये इजाज़त है कि वो अपनी दस्तार के साथ लड़ सकता है। इस देश में नहीं, पूरी दुनिया के अंदर उसको इजाज़त मिल रही है। तो इसलिए मिल रही है क्योंकि हमारी दस्तार जो है ये, फिर मैं बता दूं, कोई शो पीस नहीं है, ये हमारे शरीर का एक हिस्सा है।
तो सिख समाज के मुताबिक जो दस्तार है ये इनके शरीर का एक हिस्सा है और इसी बात को लेकर ये सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात रखेंगे। कैमरामैन ललित के साथ विनय सिंह, टोटल न्यूज़, दिल्ली।